हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां पे हम लोग देख रहे हैं जावा इन bluej। और आज के इस क्लास में हम लोग एक प्रोग्राम करने वाले हैं। अब इस प्रोग्राम में हम लोग को करना क्या है कि हम लोगों को एक नंबर लेना है। जैसे कि मान लीजिए एक नंबर है 135। अब इस नंबर को मेरे को palindrome नंबर बनाना है। तो palindrome नंबर ये कैसे बनेगा, देखिए अगर मैं इसका ओरिजिनल नंबर जो है वो लिख दूं और इस नंबर का जो रिवर्स पार्ट है वो भी इसमें अगर मैं अटैच कर दूं, तब जाके ये नंबर एक palindrome नंबर बनेगा। कोई भी नंबर, जैसे मैं अगर 12 लिखता हूं तो 12 का उल्टा होता है 21, और अगर इसको मैं एक साथ लिख दूं तब जाके ये एक palindrome नंबर बनेगा। अब रहा सवाल palindrome नंबर किसको बोला जाता है, तो palindrome नंबर उसको बोला जाता है जिसको सीधा से लिखने से भी वही लिखाएगा और उल्टा से लिखने से भी वही लिखाएगा। मतलब जैसे कि 1 2 2 1, सीधा से लिखने से क्या पढ़ेंगे इसको 1 2 2 1, और अगर इसको उल्टा लिखा जाए तो जैसे कि पहले 1 लिख दूं, फिर 2 लिख दूं, फिर 2 लिख दूं, फिर 1 लिख दूं, तब भी तो ये 1 2 2 1 ही बन रहा है ना। उसी प्रकार से यहाँ पे जो नंबर था आपका देखिए 5 3 5 1 3 5 5 3 1, इसको उल्टा अगर हम लिखे तो 1 फिर 3 फिर 5 फिर 5 फिर 3 फिर 1। तो यहाँ पे भी देखिए अगर सीधा से जो नंबर लिखा था उल्टा करने पर भी हमें वही नंबर मिल रहा है 1 3 5 5 3 1। तो हम लोगों को कोई भी नंबर को palindrome नंबर बनाना है आज की इस क्लास में, ठीक है। तो चलिए वो कैसे होगा देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं I N T ना I N T लिखता हूँ, मतलब डाटा टाइप लेता हूँ। उसके बाद एक वेरिएबल मैं ले रहा हूँ एन यू एम नंबर के लिए, और यहाँ पे मैं 135 रख देता हूँ। उसके बाद में मैं एक टेम्परेरी वेरिएबल लूँगा, मतलब इसमें मैं ओरिजिनल नंबर को स्टोर कराऊँगा। उसके, उसके बाद में मेरे को नंबर का लास्ट वैल्यू चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक लास्ट नाम का वेरिएबल ले ले रहा हूँ। उसके बाद नंबर को मेरे को रिवर्स करना है, तो मैं यहाँ पे आर ई वी रिवर्स नाम का मतलब वेरिएबल ले लेता हूँ, आर ई वी, और इक्वल टू इनिशियल वैल्यू इसका मैं 0 रख दूंगा। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं इसको डिजिट भी फाइंड करना है, जिसके लिए मैं डी नाम का वेरिएबल ले रहा हूँ और D equal to initial value इसका मैं 0 कर दे रहा हूँ। अब सबसे पहले मैं चेक करूँगा कि ये जो नंबर ये 2 डिजिट नंबर है, 1 डिजिट नंबर है, 4 डिजिट नंबर या 5 डिजिट नंबर है। तो उसके लिए क्या करना होगा, मेरे को लूप चलाना होगा। मगर उससे पहले मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि मैं टेम्प का यूज़ करने वाला हूँ, तो टेम्प में मैं ओरिजिनल नंबर ले लूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे do while loop use कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे डू लिखूँगा और उसके बाद में फिर मैं यहाँ पे लिखूँगा वाइल, और वाइल के अंदर में जो कंडीशन होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा। मैं यहाँ बोलूँगा कि टेम्प का वैल्यू जब तक 0 नहीं हो जाता है कृपया आप इस लूप को चलाते रहिए। और इसके अंदर में हम लोग क्या करेंगे, इसको चलाते रहिए। यहाँ पे मैंने 0 ही नहीं लिखा है, ठीक है, अब लिख दिया।
और इसके अंदर में क्या करेंगे हम लोग, इसके अंदर में मैं डी को बढ़ाते रहूँगा, मतलब डी का जिसका वैल्यू जो जीरो था ना, तो जब भी ये लूप चलेगा डी का वैल्यू क्या होगा, बढ़ जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं क्या करूँगा, मेरा जो टेम्प है उसका वैल्यू मैं चेंज करूँगा। अभी टेम्प को मैं क्या करूँगा, टेम्प को डिवाइड कर दूंगा टेन के साथ में। तो जब तक ये लूप चलेगा तब तक मेरे को डी का वैल्यू ऐसा दे के जाएगा जिससे मेरे को इस डिजिट, ये डिजिट कितने, ये नंबर कितना डिजिट का है वो पता चल जाएगा। कैसे होगा ये तो मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करते हुए जाऊंगा, ठीक है। हालांकि कैसे किसी नंबर का डिजिट निकाला जाता है इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, बट मैं हर एक क्लास में हर एक पार्ट को कवर करना चाहता हूँ, एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो इसीलिए मैं फिर से बता देता हूँ होगा क्या। देखिए यहाँ पे डी का वैल्यू एक बार लूप होगा तो ये आपका वन हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद में फिर ये टेम्प से होगा क्या कि टेम्प का ओरिजिनल वैल्यू क्या था भैया, वन थ्री फाइव था, वन थ्री फाइव था ना। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि टेम्प का वैल्यू क्या होगा कि one three five, one three five divided by ten. तो वन थ्री फाइव को अगर हम लोग टेन से डिवाइड कर दे तो हम लोगों को वैल्यू मिलता है थर्टीन पॉइंट फाइव। मगर टेम्प के अंदर वैल्यू जाएगा क्या, सिर्फ तेरह जाएगा, पॉइंट फाइव नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि इसका डाटा टाइप I N T है। तो इस प्रकार से टेम्प का वैल्यू क्या हो जाएगा, टेम्प का वैल्यू क्या होगा, थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि ये दो डिजिट का बन गया। उसके बाद में फिर यहाँ चेक होगा और फिर से जब ये लूप होगा, ठीक है, तो फिर से डी का वैल्यू टू हो जाएगा। और फिर से जब यहाँ पे चेक होगा तो फिर से टेम्प का वैल्यू देखिए, उस फिर से ये जब लूप होगा तो टेम्प का वैल्यू क्या होगा, थर्टीन था तो वन पॉइंट थ्री, मतलब सिर्फ वन जाएगा। और फिर से ये डी चलेगा तो फिर से मेरे को यहाँ पे डी का वैल्यू तीन हो जाएगा। और उसके बाद में अब तो टेम्प का वैल्यू तो कितना था, वन था, और वन डिवाइडेड बाय टेन करने से क्या होगा, जीरो पॉइंट समथिंग आएगा। तो क्या है, इसमें सिर्फ वो जीरो ही लेगा, तो टेम्प का वैल्यू क्या हो जाएगा, टेम्प का वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो जब टेम्प का वैल्यू होगा जीरो होगा तो ये क्या हो जाएगा, लूप हमारा स्टॉप हो जाएगा और तब तक मेरे को डिजिट पता चल जाएगा। ओके, I hope कि आप सबको समझ में आया होगा। अब हम लोग डिजिट तो निकाल लिए, अब डिजिट निकालने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग को नंबर रिवर्स करना होगा। तो देखिए जो टेम्प था हमारा वो तो जीरो हो गया था, तो टेम्प में फिर से मैं ओरिजिनल नंबर को यहाँ स्टोर करवा दे रहा हूँ। और अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं नंबर को रिवर्स करने वाला हूँ। तो उसके लिए भी मैं एक लूप चलाऊंगा और वो लूप मेरा do while loop ही रहेगा। तो मैं ऊपर का लूप को ही कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ नीचे पेस्ट कर दे रहा हूँ। बस यहाँ पे मैं करूँगा क्या कि यहाँ पे मेरे पास जो ऊपर में मैंने बनाया था ना L A S T last वाला वेरिएबल, उसका यूज़ करूँगा। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि जो टेम्प में नंबर है उसका मेरे को लास्ट नंबर चाहिए, तो क्या होगा कि हम लोग टेन से उसका मॉडुलस निकाल देंगे तो मेरे को लास्ट नंबर मिल जाएगा। अब वो लास्ट नंबर को फिर हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं आर ई वी लूँगा और आर ई वी को पहले तो मैं टेन के साथ में मल्टीप्लाई कर दूंगा और इसमें प्लस कर देंगे हम लोग लास्ट नंबर। तो जब तक ये लूप चलेगा ना तब तक मेरे को क्या होगा, एक रिवर्स नंबर मिल जाएगा। कैसे मिलेगा मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा थोड़ी देर में। अभी यहाँ पे क्या करना है, जैसे ऊपर में हम लोग नंबर को चेंज करवाए थे उसी प्रकार से यहाँ पे फिर से करवा देंगे temp equal to temp divided by ten. अब इस चीज़ को मैं नहीं समझाऊंगा, ठीक है ना। अब देखिए क्या होगा, जब तक मेरा लूप चलेगा तब तक मेरे को रिवर्स नंबर मिलेगा कैसे, है ना। ये आपको अगर दिमाग में आ रहा होगा तो मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिए होगा क्या, सबसे पहले यहाँ पे लास्ट का वैल्यू देखिए, ये जो लास्ट है ना इसका वैल्यू क्या होगा, टेम्प। टेम्प में क्या वैल्यू हो गया था, वन थ्री फाइव फिर से हो गया था। तो one three five modulus ten अगर हम लोग करते हैं तो अगर वन थर्टी फाइव को टेन से डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर क्या मिलता है, फाइव मिलता है। तो इस प्रकार से लास्ट का वैल्यू क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए नंबर जो बन रहा है रिवर्स नंबर, ये किस प्रकार से बन रहा है। आर ई वी का ओरिजिनल वैल्यू क्या था, जीरो था, तो जीरो जब टेन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ओवरऑल जीरो हो जाएगा और प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। मतलब आर ई वी का वैल्यू क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। उसके बाद में फिर ये टेम्प क्या करेगा, आपको पता ही है कि एक नंबर घटा देगा, इसको तेरह कर देगा। और जब फिर से लूप होगा तो अब क्या होगा, यहाँ देखिए फिर लास्ट का वैल्यू क्या मिलेगा, लास्ट is equal to, अब तो वो तेरह हो गया है तो तेरह मॉडलस टेन मतलब ये हमको तीन देगा, ठीक है। उसके बाद में फिर अब ये जो रिवर्स है ये चलेगा तो ये क्या हो जाएगा, reverse equal to reverse into ten. तो भैया रिवर्स का वैल्यू तो पाँच हो गया था ना, तो ये पाँच मल्टीप्लाई होगा किससे, टेन से मल्टीप्लाई होगा। और उसके बाद में फिर प्लस हो जाएगा, क्या प्लस होगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे आ गया थ्री। तो इस प्रकार से रिवर्स का वैल्यू फिफ्टी थ्री हो गया। और फिर से देखिए अब क्या होगा, फिर से जब ये लाइन जाएगा तो इसका वैल्यू हो जाएगा वन। अब इससे वन होने के बाद में फिर से जब ये लूप चलेगा तो लास्ट वैल्यू जो था वो हम लोग को क्या मिलेगा, वन मॉडलस टेन। तो one modulus ten one return करेगा, that means last का वैल्यू वन हो जाएगा। अब फिर से देखिए यहाँ पे रिवर्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, प्रीवियस वैल्यू रिवर्स का क्या था, फिफ्टी थ्री था, तो यहाँ पे fifty three multiply by ten और प्लस वन। तो इस प्रकार से देखिए क्या हो जाएगा, फिफ्टी थ्री को टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा five three zero plus one और ये नंबर हो गया हमारा रिवर्स। और उसके बाद में जब ये लूप चलेगा एट that time तक टेम्प का वैल्यू हो जाएगा जीरो, टेम्प का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये लूप हमारा स्टॉप हो जाएगा और जब तक ये लूप हमारा स्टॉप हुआ तब तक मेरे को ये नंबर उल्टा करके दे के चले जाएगा, जो कि आपका आर ई वी एस में स्टोर होगा। ठीक है, तो I hope आपको ये दोनों चीज़ समझ में आया होगा कि किस प्रकार से हम लोगों ने नंबर का डिजिट निकाला और किस प्रकार से हम लोगों ने नंबर को रिवर्स किया। अब करना क्या है हम लोग को, अब देखिए करना क्या है कि जो ओरिजिनल नंबर है वन थ्री फाइव, इसको मल्टीप्लाई करना है किससे, थाउजेंड से, और फिर प्लस कर देंगे किसके साथ में, जो रिवर्स नंबर बनेगा, जैसे कि फाइव थ्री वन, तब जाके जो नंबर चाहिए वो हमको मिलेगा। देखिए one three five zero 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 और फिर थ्री वन फाइव, तो इन दोनों को ऐड करने पर ही हमको इस तरह से नंबर मिलेगा। अब ये हम लोग करेंगे कैसे, देखिए अभी एक सवाल और आता है ना कि इसको मैंने इससे मल्टीप्लाई किया, अगर ये टू डिजिट का नंबर होता तो मेरे को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ता, अगर ये वन डिजिट का नंबर होता तो मेरे को टेन से करना पड़ता, अगर ये फोर डिजिट का नंबर होता तो मेरे को चार जीरो वाला नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ता, मतलब वन और चार जीरो मतलब दस हज़ार के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ता। तो इसीलिए हम लोगों ने क्या किया कि डिजिट फाइंड किया, ये डी को। अब हम लोग कैसे पता करेंगे, कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे नम, जो हमारा ओरिजिनल नंबर होगा, उसके बाद इनटू साइन, और उसके बाद में हम लोग यूज़ कर देंगे मैथ डॉट पावर फंक्शन। अब मैथ डॉट पावर फंक्शन में क्या होगा, बेस तो हमारा टेन ही होगा, मगर पावर जो रहेगा वो नंबर कितना डिजिट का है उस पर डिपेंड करेगा, तो उस जगह में हम लोग लिख देंगे डी। तो क्या होगा, नंबर अगर दो डिजिट का रहा तो क्या हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, तो ये नंबर किसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ये आपका हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई होगा। अगर तीन होगा तो ये किसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ये थाउजेंड के साथ मल्टीप्लाई होगा। आप समझ में आया होगा कि आप लोगों को हम लोग डी क्यों निकाले हैं, डिजिट क्यों निकाले हैं, इसलिए, ठीक है, कि ताकि वो कोई भी नंबर का डिजिट हो हम लोगों को सही वैल्यू मिले। और इसके साथ में हम लोग क्या करेंगे, आर ई वी नंबर को ऐड कर देंगे। ओके, तो चलिए देख लेते हैं, हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग चलते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे एक चीज़ और देखिए, अभी जो एक वेरिएबल मैं और लूँगा, क्योंकि आप सबको पता ही होगा कि जो मैथ डॉट पावर फंक्शन है ना, वो जो रिटर्न करता है वो डबल में वैल्यू रिटर्न करता है। तो मैं यहाँ पे एक डबल डाटा टाइप का एक वेरिएबल डिक्लेयर कर रहा हूँ न्यू नंबर नाम से, और उसके बाद इक्वल टू इस, इसमें मैं क्या करूँगा, ओरिजिनल नंबर के साथ मल्टीप्लाई करूँगा। क्या मैं math dot P O W pow bracket open close, यहाँ पे टेन, उसके बाद कॉमा, और उसके बाद में यहाँ पे हम लोग क्या पास कर देंगे, डी।
उसके बाद में फिर प्लस, और फिर यहाँ पे हम लोग क्या दे देंगे, मैथ डॉट पावर, ये तो डी दे दिए, और फिर यहाँ पे प्लस, और उसके बाद में आर ई वी वाला जो नंबर है हमारा वो, ठीक है। अब यहाँ पे नीचे में मैं प्रिंट करता हूँ S Y S T E M system dot out dot P R I N T print L N bracket open close, और यहाँ पे मैं बोल देता हूँ the number is, ठीक है, जो नया नंबर बना है वो है हमारा क्या, new number, N E W new, N U M B E R number. तो आप चलिए देखते हैं कि नंबर हमारा पैलिंड्रोम नंबर बन रहा है या नहीं बन रहा है, ठीक है ना। तो इसको हम लोग यहाँ पे कर देते हैं कंपाइल, और उसके बाद में फिर हम लोग चलते हैं यहाँ पे, और then यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं हम लोग, और यहाँ वॉइड मेन में क्लिक कर देते हैं, और फिर यहाँ मैं ओके कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये प्रीवियस वाला आउटपुट आ रहा है, हाँ ये प्रीवियस वाला आउटपुट है मेरा। एक बार मैं इसको क्लियर कर देता हूँ एंड then again आप लोगों को दिखाता हूँ। Right click and then void main और फिर ओके। तो देखिए यहाँ पे नंबर हमारा रिवर्स में आ रहा है ना, मतलब पैलिंड्रोम नंबर बन गया है ना, क्योंकि हमारा नंबर क्या था, हमारा नंबर था वन थ्री फाइव, और अभी जो नंबर हमारा बना वो one three five five three one which is a palindrome number. अब रहा सवाल कि ये पॉइंट जीरो जो आ रहा है ये हटाना चाहते हैं अगर आप, तो क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे हम लोग जाएंगे और यहाँ पे इस नंबर को हम लोग I N T में कास्ट कर देंगे। जैसे ये डबल है बोल के आ रहा है पॉइंट जीरो, यहाँ पे हम लोग लिख देंगे I N T, तो अब वो पॉइंट जीरो हम लोगों को यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। अभी मैं एक बार इसको कंपाइल करता हूँ एंड then again मैं इसको अगर रन करूँ तो अब मेरे को वहाँ पे पॉइंट नहीं आएगा, मतलब पॉइंट जीरो नहीं दिखाएगा। Right click and then void main, और उसके बाद यहाँ पे मैं करता हूँ ओके, और उसके बाद अगर मैं आपको आउटपुट दिखाऊँ तो देखिए अब यहाँ पे देखिए पॉइंट जीरो नहीं आ रहा है, ठीक है। तो I hope कि आप सबको आज का मेरा ये क्लास अच्छा लगा होगा। अगर क्लास अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।